जय हिंद दोस्तों, मैं हूं लक्ष्य सिंह और आप देख रहे हैं lssinghstudypoint। आज हम indian economy यानी कि भारतीय अर्थव्यवस्था के बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तर के बारे में जानेंगे। तो सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए और बहुत से प्रश्न जो है परीक्षाओं में आए हुए हैं। तो आइए पहला देखते हैं कि योजना आयोग द्वारा भारत को 2020 ईस्वी तक विकसित राष्ट्र बनाने के उद्देश्य से तैयार किया गया दृष्टिपत्र क्या था? India vision 2022। India vision का मतलब होता है कि भारत सरकार ने एक योजना का आयोग किया था जिसमें भारत 2020 ईस्वी तक विकसित देशों के श्रेणी में आ जाएगा, जिसके बाद देश में बेरोजगारी, गरीबी और निरक्षरता सॉरी निरक्षरता जो है पूर्ण रूप से दूर हो जाएगी। अब देखते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट है भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना कब की गई थी? तो 1 अप्रैल 1935 में हुआ था। आगे है कि भारत में पहली पंचवर्षीय योजना कब शुरू किया गया था? तो 1 अप्रैल उन्नीस सौ इक्यानवे में किया गया था। पंचवर्षीय योजना का मतलब होता है कि भारत सरकार जो है प्रत्येक वर्ष पाँच वर, पाँच वर्षों के लिए लोगों के आर्थिक और समाज के विकास के लिए शुरू की जाती है। ठीक है। नेक्स्ट है कि भारत में सबसे अधिक कृषि भूमि किस फसल के अंतर्गत आता है? तो चावल आता है। ठीक है, देखते हैं नेक्स्ट। पांचवा नंबर है कि इस समय भारत का सबसे बड़ा राष्ट्रीय यकृत उद्यम जो है कौन सा है? तो भारतीय रेलवे है। ठीक है। नेक्स्ट है राष्ट्रीय विकास परिषद का पदेन अध्यक्ष कौन होता है? तो प्रधानमंत्री होते हैं। नेक्स्ट, भारत निर्माण योजना का संबंध किससे है? तो अवस्थापन विकास से है, अस्थापन विकास। नेक्स्ट है किस राज्य में सर्वाधिक अनुचित अनुसूचित सॉरी अनुसूचित जनजाति का निवास करती है? तो मध्य प्रदेश में। तो अनुसूचित जनजाति जो है वो एक आदिवासी समुदाय है। देखते हैं अगला, भारत में प्रच्छन्न बेरोजगारी सामान्यतः किस क्षेत्र में पाई जाती है? तो कृषि क्षेत्र में पाई जाती है। देखते हैं नेक्स्ट। 10 नंबर है प्रथम पंचवर्षीय योजना में किस क्षेत्र को सर्वाधिक प्राथमिकता दी गई थी? तो कृषि क्षेत्र को सबसे ज़्यादा क्या दिया था? प्राथमिकता दिया गया था। नेक्स्ट है 11 नंबर है कि अंत्योदय कार्यक्रम का मुख्य उद्देश्य क्या था? तो गरीबी में सबसे अधिक गरीबी की सहायता करना। अंत्योदय का तात्पर्य होता है कि कौशल विकास और आजीविका के अवसरों में वृद्धि कर शहरी और ग्रामीण गरीबियों को बच्चों को काम में करना। ठीक है। बुल एवं बियर शब्द किससे संबंधित है? तो शेयर बाजार से संबंधित है। नेक्स्ट है भारतीय अर्थव्यवस्था के उदारीकरण का अग्रदूत किसे कहा जाता है? तो डॉक्टर मनमोहन सिंह को। नेक्स्ट है द्वितीय पंचवर्षीय योजना में किस क्षेत्र के विकास पर सर्वाधिक बल दिया गया था? तो उद्योग क्षेत्र पर। ठीक है, देखते हैं नेक्स्ट। पंद्रहवां नंबर है कि भारत के ग्रामीण क्षेत्र में पाई जाने वाली बेरोजगारी का मुख्य स्वरूप क्या होता है? क्या होता है?
तो प्रच्छन्न, ठीक है। नेक्स्ट है सोलह नंबर कि अर्थव्यवस्था में मुद्रा के मूल्य और कीमत स्तर के बीच क्या संबंध होता है? तो प्रतिलोम का, ठीक है। नेक्स्ट है भारत की राष्ट्रीय आय में सर्वाधिक योगदान किस क्षेत्र का होता है? तो विनिर्माण क्षेत्र का, कोई भी वस्तु का फिर से निर्माण करना। नेक्स्ट है भारत अंडा के उत्पादन में विश्व में कौन सा स्थान रखता है? तो तीसरा रखता है, ठीक है। नेक्स्ट, ग्रामीण क्षेत्रों में गरीबी के आकलन हेतु किस सूचकांक को आधार माना जाता है? इसका सही उत्तर होगा कि कृषि श्रमिक के उपभोक्ता उपभोक्ता मूल्य सूचकांक को, ठीक है। देखते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट में है कि भारत में कर्मचारियों के महंगाई भत्ते निर्धारित करने का आधार क्या है? तो उपभोक्ता मूल्य सूचकांक, ठीक है। सूचकांक का अर्थ होता है कि घरेलू उपभोक्ताओं द्वारा खरीदे गए सामानों एवं सेवाओं के औसत मूल्य को मापने वाले को ही हम सूचकांक कहते हैं। अगला है इक्कीस नंबर कि बजट घाटा का क्या अर्थ होता है? तो कुल प्राप्तियों एवं कुल खर्च में अंतर को ही बजट घाटा का अर्थ कहा जाता है। नेक्स्ट है भुगतान संतुलन में, सॉरी, भुगतान संतुलन के विपरीत होने की दशा में कौन सा कदम स्थिति सुधारने में सहायक होता है? तो अवमूल्यन को सुधारने की सहायक होती है। नेक्स्ट है तेईस नंबर, पंचवर्षीय योजनाओं के इतिहास में भारत की सर्वाधिक असफल योजना किस योजना को माना जाता है? तो तृतीय योजना को माना जाता है। तो आपके पंचवर्षीय के तृतीय योजना क्या है कि मुख्य उद्देश्य क्या था कि कृषि पर जोर देना और गेहूं के उत्पादन में सुधार लाने को ही तृतीय योजना है ये। नेक्स्ट एंड लास्ट कि दसवीं दसवीं पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत कितने प्रतिशत वार्षिक विकास दर का लक्ष्य, ठीक है, लक्ष्य निर्धारित किया गया था? तो आठ प्रतिशत का, ठीक है। धन्यवाद, मिलते हैं ऐसे ही अगले वीडियो में, सॉरी ऐसे ही अगली वीडियो में। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और अपने दोस्तों को शेयर करें। अगर चैनल पर नए हैं तो subscribe भी कर कर ही जाएं। धन्यवाद।